है।
shrikant का जब जन्म होता है तो घर में माँ बाप खुशी से फूले नहीं समाते, लेकिन वो कहते हैं ना, जब सपने बड़े हो तो दुनिया की कोई ताकत सफल होने से नहीं रोक सकती। rajkumar rao की नई फ़िल्म shrikant सिनेमा घरों में रिलीज़ हो चुकी है। इस फ़िल्म में rajkumar rao ने दमदार भूमिका निभाई है और यह कहा है कि जो लोग नेत्रहीन होते हैं वो बेचारे नहीं होते।
और
shrikant की कहानी की बात करें तो यह एक ऐसे शख्स की कहानी है जिनका जन्म मध्य प्रदेश के मछलीपट्टनम में होता है, जिसका नाम shrikant है और यह नेत्रहीन है।
है।
shrikant का जब जन्म होता है तो घर में माँ बाप खुशी से फूले नहीं समाते। हालाँकि उन्हें धक्का तब लगता है जब पता चलता है कि उनका बच्चा नेत्रहीन है, यानी वो देख नहीं सकता।
बा
बच्चा देख नहीं सकता, लेकिन माँ बाप उसकी शिक्षा में कोई कमी नहीं करते। दसवीं कक्षा के बाद shrikant साइंस सब्जेक्ट में एडमिशन लेना चाहता है, लेकिन नेत्रहीन होने की वजह से उसे एडमिशन नहीं मिलता।
है।
फिर shrikant अपनी टीचर की मदद से एजुकेशन सिस्टम पर केस कर देता है।
है।
इसमें उसको जीत भी मिलती है, लेकिन इसके बाद भी shrikant की परेशानियां कम नहीं होती।
ने
नेत्रहीन होने की वजह से उसे आईआईटी में एडमिशन नहीं मिलता, लेकिन वो कहते हैं ना, जब सपने बड़े हो तो दुनिया की कोई ताकत सफल होने से नहीं रोक सकती। उसके बाद shrikant दुनिया के सबसे प्रतिष्ठित संस्थान में से एक एमआईटी अमेरिका में अप्लाई करता है, जहां उसका एडमिशन हो जाता है। ये कहानी shrikant के सपनों की है, जो नेत्रहीन होने के बाद भी बड़े बड़े ख्वाब देखा है और वो पहले नेत्रहीन राष्ट्रपति बनना चाहता है।
है। है।
shrikant ऐसी मूवी है जो इंसान को मोटिवेट करती है। shrikant का किरदार ऐसा है जो नेत्रहीन होने के बावजूद आपके अंदर कुछ करने का हौसला और जज्बा भरता है। इस मूवी के अंदर कई ऐसे सीन है जो रोमांटिक है और कई ऐसे सीन है जो आंखों में नमी ला देते हैं।
है।
इस फ़िल्म का क्लाइमेक्स भी बहुत ही बढ़िया है जो दर्शकों के दिलों में छा रहा है।
इस
इस फ़िल्म के डायरेक्टर तुषार हीरानंदी है, जिन्होंने बहुत ही अच्छे तरीके से फ़िल्म को डायरेक्ट किया है।
इस।